और शलिय बागे बढ़ेंगे खबरों में और विस्तार से खबरे बताती हुए आपको बड़ी खबर बता देते हैं उतर वदेश के गाज़ेबाद से जहां ससुलाल वालों की दबंगई देखने को मिली ससुलाल वालों ने बेनोई और उसके भाई को जम कर पीटा पत्नी को लेने गए पती की ससुलाल वालों ने पिटाई कर दी ओडी कार्ट सवार ने गाज़ को भी टकर मार दी माईला ने ससुलालियों पर इसके बाद F.I.R. दर्ज कर आई है गाट गंधी रूप से घायल हो गया है अस्पताल में भर्ति कर आया गया है इंद्रापुरम धाना शेत्र वसुन्द्रा सेक्टर दस की ये पूरी खटना CCTV फोटेज भी इसका सामने आया है माईला की तरब से ससुलाल वालों पर केस दर्ज कर आया गया है गाजबाद में बेनोई की देखे कैसे पिटाई की गई है ससुलाल वालों की दबंगई देखने को मिली ससुलाल वालों ने बेनोई और उसके भाई को जम कर पीटा ओडी गाडी बेकाबू नजर आई ओडी पती की ससुराल वालों ने पिटाई कर दी ओडी काड सवार ने गाड को भी इसके लावा टकर मार दी स्कूटी पर सवार एक शक्स यहां से जाता है उसको भी टकर लग जाती है वो भी स्कूटी समेथ गिर गया बाकी लोग आते हैं फिर उठाने के लिए लोग समझ नहीं पाते कि अच्छानक यह हुआ क्या यूपी के गाज़वाद से ससुराल वालों की दवंगई का ये पूरा मामला सामने आया है माईला की तरफ से इसके बाद अपने ससुराल वालों पौर एफ आई यार रर्सकर आई गई है गाड़ गम भी रूट से खायल हो गया है अस्पताल में भरती कराया गया है इंडरापुरम थाना शेत्र का ये पूरा मामला वासुनरा सेक्टर दस की ये पूरी घटना तस्वीरे एक्स्ट्यूसिव आपको दिखा रहे है यूपी के गाज़बाद का ये पूरा केस एफ आई यार फिलहाल दर्सकर आई गई है आरूपियों के खिलाफ माईला की तरफ से दबंगई देखे किस कदर दो लोग गिर जाते हैं ये सीसी टीवी फूटेज है सीसी टीवी कैमरा हमा लगा हुआ था जुसमें ये तस्वीरे कैद हो गई देखे कैसे रौनते हुए ओड़ी गाड़ी में सवार होकर ये लोग आते हैं और गाड़ को रौन दिया स्कूटी सवार गिर जाता है उचाने के लिए फिर बाद में लोग आते हैं शिकायत पुल्स की तरफ से दर्ज कर ली गई है अलंकि अभी तक कारवाई क्या हुई है ये नहीं साफ हो पाया है